Hello all viewers, welcome to my channel, जिसमें कि आज का हमारा टॉपिक है about D R C zero one C October twenty twenty three G S T R one one की जो भी रिसॉल्विंग है उसको हम किस तरीके से क्या सॉल्व करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फॉर्मेटिव लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा and please subscribe to my channel. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर जिसका नाम है Edutainment Focus Plus, जहां पर आप सभी को मिलती है knowledge mainly in taxation field, GST, income tax and other various topics also and new updated news also. मेरा नाम है जोयता और आज हम बात करने वाले हैं D R C zero one C के बारे में। इसके अंडर क्या कुछ प्रॉब्लम आ रही है हम इसको डिस्कस करेंगे। मुझे इन दो दिन में कुछ जो है मैसेजेस और कुछ ऐसे चीज़ों का पता लगा है कि काफ़ी लोगों के पास प्रॉब्लम आ रही है। तो चलिए बात करते हैं, बिना रुके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं D R C zero one C form क्या है। देखिए D R C zero one C form जो है इसके बारे में मैं अपने चैनल पे काफ़ी बार बात कर चुकी हूँ, आप जाके वीडियोस को चेक कर सकते हैं चैनल में। उसके अलावा हम एक बार शॉर्ट में जल्दी से बात कर लेते हैं। D R C zero one C क्या है। जब भी आप जी एस टी की फाइलिंग करते हैं, G S T R two B and G S T R three B के अंडर जब आप I T C claim करते हैं, अगर आप एक्सेस क्लेम करते हैं, तब रूल जो है एटी एट डी जो कि नया इंट्रोड्यूस हुआ है उसके थ्रू आपके पास नोटिस आता है D R C zero one C का। तो D R C zero one C जो है ये एक तरीके का नोटिस है और अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में जो है आपके पास नया एक एरर आया है, एरर आ रहा है, ठीक है। जो भी आप जैसे आप फाइल करने जा रहे हैं अपने जी एस टी आर वन को, तभी आपके पास एरर आ रहा है। ये डिफरेंस की वजह से ये नोटिस आता है D R C zero one C का। ये I hope आपको क्लियर हो गया होगा। और जो प्रॉब्लम आ रही है अभी इस महीने अक्टूबर ट्वेंटी थ्री के लिए, वो आ रहा है जी एस टी आर वन को फाइल करने के लिए। फाइल करते टाइम आपको दिखेगा एरर आ रहा है, the system is checking on compliances for form D R C zero one C. जी हाँ, और जो नया रूल इंट्रोड्यूस हुआ है रूल एटी एट डी, उससे पहले रूल फिफ्टी नाइन भी आया था जिसमें कि चेंजेस बताए थे जो कि आउटवर्ड सप्लाई के लिए था, जो कि हम G S T R one file करते हैं उसके लिए। और उसमें उन्होंने बताया था जो नोटिस है D R C zero one C वो सब रूल वन एटी एट डी के अंडर है, जो कि अक्टूबर में आ सकता है। अगर आपके पास आता है तो क्या कुछ होगा। तो ये एरर जो है इस वजह से ही दिखाया जा रहा है। अगर आपके वेरिएशंस आते हैं कुछ I T C आपने जो क्लेम करे हैं तो उसको चेक करने के लिए वो टाइम ले रहा है, जिसकी वजह से अभी आप G S T R one file नहीं कर सकते। तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आप लोग वेट कीजिएगा।
आई थिंक वेट करने के बाद जो है ये चीज़ें ठीक हो जाएंगी, कोई इतनी टेंशन वाली बात नहीं है। और साथ ही साथ आप वेट करिए और आईटीसी कंपैरिजन टूल जो है आप जाके उसको चेक कर सकते हैं। अगर आपने कम क्लेम किया होगा तो कोई तो टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। चेक कीजिएगा अपने two B and three B को। अगर आपने थ्री बी में कम क्लेम किया है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, और अगर आपने ज़्यादा भी क्लेम किया है तो उसका भी कुछ ना कुछ रिसॉल्विंग किया जाएगा, ठीक है। और जो DRC-01C नोटिस आया है आपके उस पर जाके आप चेक कीजिए, ठीक है। तो पर कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आप वेट कीजिए, देखिए क्या कुछ होता है, क्योंकि एकदम से कुछ बता नहीं सकते हैं क्या कुछ आया है क्या कुछ नहीं। पर मेन चीज़ यही है कि वो चेक कर रहे हैं, इस वजह से आपको वेट करना पड़ेगा GSTR1 file करने के लिए। बाकी अभी तो टाइम है ही फाइलिंग के लिए। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, इन्फॉर्मेटिव हो तो शेयर कीजिएगा and please subscribe to my channel. आपको सब्सक्राइब करने से मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। मुझे पता है काफ़ी लोग हैं मेरे चैनल पे ऐसे जो मेरी वीडियोस को देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करा है उन्होंने अभी तक, तो जाइए प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कीजिए। और साथ ही साथ वहाँ पे पास में ही आपको बेल बटन मिल जाएगा, उसे भी प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस का पता लगे। Thanks for watching, thank you.